New Zealand के कप्तान केन विलियमसन ने कहा कि T20 वर्ल्ड कप से जल्द बाहर होने के बाद टीम को फिर से एक जुट होने के लिए कुछ समय की जरूरत है। उन्होंने साथ ही 2026 में इस प्रतिष्टिट टूर्नामेंट में अपनी वापसी को लेकर कोई प्रतिबधता नहीं जताए। जब विलियमसन से पूछा गया कि क्या वे 2026 के टूर्नामेंट में वापसी करेंगे तो उन्होंने कहा ओ, मुझे नहीं पता। न्यूजीलेंड का अभियान पापुआ न्यू गिनी पर साथ विकेट की आसान जीत के साथ समाप्त हुआ। विलियमसन ने कहा, अभी और तप के बीच थोड़ा समय है, इसलिए यह एक टीम के रूप में फिर से एक जुट होना है। और हाँ, हमें अगले साल मुख्य रूप से रेड बॉल का क्रिकेट खेलना है। अन्य फॉर्मेट में इंटनेशनल क्रिकेट खेलूंगा और फिर देखता हूँ की चीजे कैसे रहती है। ये वास्तव में अनोखा रहा है, सभी लोगों के लिए एक अनूठा अनुभा। मुझे लगता है कि बल्ले बाजों के लिए परिस्थितिया चुनौती पूर्ण रही है, लेकिन ये बस एक रास्ता खोजने की कोशिश करने के बारे में है।